हरी मटर का सीज़न जाने वाला है और अगर इस जाड़े में आपने हरी मटर की khasta kachori को नहीं खाया तो कुछ भी नहीं खाया। रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जाते जाते एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें। मेरा दावा है कि इस बार अगर बना लेंगे तो आने वाले जाड़े में हर बार इसे बनाकर खाना चाहेंगे। खस्ता तो इतनी बनती है, आवाज़ आप सुन ही चुके होंगे। और ये कमाल होता है एक ख़ास इंग्रेडिएंट का। वीडियो को पूरा देखिएगा, एक एक ट्रिक बताऊंगी कि आप भी इसी तरह से khasta kachori को बनाकर इसका आनंद ले पाएंगे। हेलो दोस्तों, मैं हूं नीना, वेजिटेरियन फूड में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ तीन कप हरी मटर के ताज़े दाने और दानों को हम पानी से अच्छे से कई बार धो लेंगे और धोने के बाद एक छन्नी में इसे डालकर इसका सारा पानी निकाल लेंगे और उसके बाद ग्राइंडर जार में डालकर इसका एक दरदरा पेस्ट तैयार कर लेंगे। पानी जहाँ तक कोशिश हो ना डालें, अगर बिना पानी के पिस जाती है तो बहुत अच्छी बात है और अगर नहीं पिसती है तो एक दो चम्मच ऐड कर सकते हैं। अब डाल रही हूँ कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच मस्टर्ड ऑयल। आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हो ले सकते हो, पर मस्टर्ड ऑयल सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है और मस्टर्ड ऑयल में बनी कचौड़ियाँ खाने की बात ही कुछ और होती है। वन फोर टीस्पून हींग डाली है और साथ में डाल दिया है पिसे हुए पेस्ट को। लो फ्लेम पर इसे हमें भूनना है। थोड़ा सा एक टीस्पून के आसपास नमक डाल देंगे और इसे हम धीमी धीमी आंच पर तब तक भूनेंगे जब तक कि ये कढ़ाई छोड़ ना दे, पर इसमें हल्की सी नमी बरकरार रहे। एक बड़ा चम्मच के आसपास कसूरी मेथी को डाल रही हूँ हाथों से क्रश करके बढ़िया से खुशबू के लिए। सेकंड्स चलाने के बाद मटर भुनकर तैयार है और अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे और तैयार करेंगे इसमें डालने के लिए एक ख़ास मसाला। चढ़ा दिया है पैन और डाल दिया है एक टेबलस्पून काली मिर्च, दो टेबलस्पून खड़ी धनिया और छः सात सूखी लाल मिर्चें। इन्हें हम हल्का हल्का रोस्ट कर लेंगे। बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, पर इनके मॉइस्चर को भी ख़त्म करना है जिससे ये ग्राइंडर जार में आसानी से पिस जाए। तीन से चार मिनट का वक्त लगता है और उसके बाद इसे ठंडा करके ग्राइंडर जार में डालकर दरदरा पीस लेंगे। थोड़ा मोटा मोटा ही पीसना है, मसाला पिस चुका है। डाल देंगे इसे मटर में और अब यहाँ पर कढ़ाई में चढ़ाएंगे ढेर सारा मस्टर्ड ऑयल, क्योंकि इसी में ही हमें कचौड़ियाँ तलनी है।
पर kachori तलने से पहले कुछ चीज़ों को हम पहले फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर लगा दी है एक चाय की छन्नी और इसमें डालेंगे तीन टेबलस्पून ग्रेट करके अदरक और तीन से चार हरी मिर्चों को इसी में डालकर हल्का हल्का फ्राई कर लेंगे। ऐसा करने से तेल ख़राब नहीं होता है और सारी चीज़ें बड़ी आसानी से हम बाहर को निकाल पाती हैं। तो हल्का हल्का भुन गया है, यहाँ पर आप देखें। इस अदरक और हरी मिर्च को डाल देंगे पिसी हुई मटर में और उसके बाद एक चीज़ को और फ्राई करना है। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक काट के, इसे भी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है और इसी तरह से इसे भी हमें छन्नी में निकाल कर इसके सारे तेल को निकाल देना है। चलिए तब तक बना लेते हैं इसके लिए डो। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो कप गेहूँ का आटा, एक कप मैदा और एक कप महीन वाली सूजी। अगर आपके पास मोटी हो तो आप उसे ग्राइंडर जार में डालकर पीसकर महीन बना सकते हैं। और अब इसमें डालेंगे पाँच टेबल स्पून ऑयल। यहाँ पर मैंने रिफाइंड का यूज़ किया है। One four teaspoon baking soda और वन टीस्पून नमक या स्वादानुसार ले सकते हैं। और इधर हमारी प्याज भी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, इसे भी हम छन्नी में निकाल कर कढ़ाई पर ही साइड में लगा देंगे, जिससे इसका सारा ऑयल निकल जाए। और डाल देंगे मटर में और साथ में डालेंगे दो टेबलस्पून मल्टीपर्पज़ मसाला। बनाना है तो लिंक दे दिया है, वहाँ पर देखकर बना सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे और बढ़िया सा मसाला बनकर तैयार है। रख देंगे इसे साइड में। अब जो हमने kachori बनाने के लिए आटा लिया था, तो यहाँ पर जो मोयन डाला है, पहले इसे सूखे आटे में अच्छे से मिला लेंगे हाथों से बिल्कुल मसल मसल कर, तभी हमारी कचौड़ियाँ खस्ता बनती है। इस बात को ध्यान रखिएगा। और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका सेमी सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे, क्योंकि kachori का आटा बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं बनाया जाता है, वरना स्टफिंग बेलते समय बाहर निकल जाती है और kachori ठीक से बेल नहीं पाती है। तो यहाँ पर हमने इसमें सूजी डाला है, इसलिए ऊपर से थोड़ा सा और पानी डालकर रेस्ट होने के लिए रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए, क्योंकि सूजी फूलने के बाद थोड़ा सा डो हार्ड हो जाता है, इसलिए पानी की छींटे डालना ज़रूरी है। 15 मिनट डो ने रेस्ट कर लिया है। अब इसे हम मसलते हुए पूरे डो को इवन करेंगे और बीच-बीच में थोड़ा सा पटकते भी जाएंगे। ऐसा करने से कचौरियाँ फूलती बहुत अच्छी हैं। ये बहुत ख़ास ट्रिक आपको बता रही हूँ, ट्राई करके देखिएगा, आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। और उसके बाद बोर्ड पर भी रखकर हम इसे खूब अच्छे से मसल कर चिकना कर लेंगे।
तो डो बन चुका है। अब थोड़ा सा तेल हाथों में लगाकर चिकना करेंगे और इसकी छोटी-छोटी लोइयां बनाकर रख लेंगे, जितनी बड़ी हमें kachori बनानी है। तो यहाँ पर कुछ लोई मैंने बना ली है। अब हाथों से लोई को गोल शेप देंगे और उसके बाद बीच में जगह बनाएंगे, गड्ढा बनाएंगे और इस तरह से घुमाते हुए बीच में डाल देंगे एक चम्मच भर के स्टफिंग और अच्छे से उसे चारों तरफ से घुमाते हुए पैक कर लेंगे। बिल्कुल सील पैक करना है, जिससे कि जब हम इसे बेलें तो स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर ना आए। तो लोई बन चुकी है। अब इसे हम हल्के हाथों से बेलेंगे। हल्का सा पहले तेल लगा लेंगे, जिससे कि ये आसानी से बेलते बने और बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से बेलन चलाते हुए इसे घुमा घुमा कर बेलेंगे। अगर आप चाहें तो ये काम हाथ से भी कर सकती हैं, जैसे हम दाल वाले खस्ते बनाते हैं उसे हाथ से ही बढ़ाते हैं, तो इस kachori को भी आप खस्ते की ही तरह हाथ से बढ़ा सकती हैं। तो ये kachori बनकर हमारी तैयार हो चुकी है और अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो सबसे पहले ऑयल का टेम्परेचर चेक कर लेंगे और उसके बाद ही हम डालेंगे। ऑयल को सबसे पहले गरम कर लीजिए खूब अच्छे से, उसके बाद गैस को ऑफ कर दीजिए। उसके बाद फिर से दोबारा तेल को गरम करने के लिए चढ़ाइए और फिर धीमी आंच पर ही इसे हमें फ्राई करना है और ऊपर ऊपर कुछ इस तरह से तेल डालते जाना है। तो कचौड़ियाँ बहुत बढ़िया फूल कर तैयार हो जाती है। आप देखें धीरे धीरे करके सभी kachori फूली फूली बिल्कुल बनी है। धीमी धीमी आंच पर जब कचौरियाँ सिक कर बाहर निकलती हैं तो ओए होए, इसके करारेपन की बात ही कुछ और होती है। कचौरियों को जब फ्राई करें तो उसे जल्दी जल्दी उलटते पुलटते भी रहें, तभी वो इवेली बढ़िया सब तरफ से गोल्डन ब्राउन सिक कर बाहर निकलती है। धीमी धीमी आंच पर ही इन्हें फ्राई करें। तेज़ आंच पर सेकने की जल्दीबाजी बिल्कुल भी ना करें। ये एक मेरी ख़ास सलाह आपको है अगर आप khasta kachori खाना पसंद करते हैं तो। चलिए अब कर लेते हैं इसकी प्लेटिंग।
इतने तैयार सामान में चार पांच लोग भरपेट खा सकते हैं।
और हाँ, साथ में हरी चटनी या दम आलू आप बना सकते हैं। इसके खस्तेपन की आवाज़ तो आपने सुन ही ली होगी। गर्मा गर्म kachori बनकर तैयार है। चलिए अब कर लेते हैं टेस्ट।
बहुत ही बढ़िया बनी है, बहुत ही स्वादिष्ट है। अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और एक राज की बात आपको बताती हूँ, इस मटर के मसाले को आप चार पाँच दिन बनाकर फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और जब दिल करे कचौड़ी बनाकर इसका आनंद ले सकते हैं। और मैंने इस मसाले को फ्रिज में स्टोर करके रखा था। एक बार तो हमने इसे खाया दम आलू के साथ और दोबारा हमने खाया इसे ग्रीन चटनी के साथ। दोनों ही टेस्ट मज़ेदार रहे। आप भी बनाकर इसका मज़ा ले। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री राम।